भगाना में एक यूवती को लेकर दो पक्षों में विवाद हो गया जिसमें एक यूवत के साथ जम कर मार्पीट की गई जिसके बाद भगाना पुलीस ने दोनों पक्षों पर मामला दर्ज किया है शेहर के उपनगर भगाना में दो पक्षों में बाच्चीत और फिर आपस में मारपीट करने का मामला सामने आया है घटना के बाद दोनों पक्षिर थाने पहुंचे और मामले की शिकायद दर्ज कर आई पुलीस ने दोनों पक्षों की ओर से फायार दर्ज कर मामले की जाश शुरू की घटना किरम रविवार की देर रात का भगाना थाना शेतर इस्थीट इस्टेशन के पास का बताया जा रहा है घटना से पहले फरियादी फरदीन पिता इक्तियार हुसेन उम्रू निस साल का कहना है कि रात करीब ग्यारा बजे उसके पास किसी यूवती का फोना आया बाचीट के दोरान यूवती ने उसे रेलवे इस्टेशन के पास माल गोदाम के यहां बुलाया जब यूवक महां पहुँचा तो करीब 4-5 यूवकों ने उसके साथ जम कर मार पीट की और चाकू से हमला किया जिससे उसकी नाक सहीद शरीर के अन्य हिस्सों में चोटे आई है बाद में यूवकों ने फरदीन से मुबाइल गले से चांदी की चेन और करीब 5,000 रुपे की नगदी छीनी और मोके से फरार हो गए बाद में इम्तियास घायल फरदीन को अस्पताल लाया जहां उसका उपचार जारी है भगाना थाने में उक्त घटना के संबन में बादचीत की गई तो पुलीस ने बताया कि यूवती की बादचीत के चकर में दोनों पक्षों में विवाद हुआ है घटना के बाद दोनों पक्ष थाने पहुंचे थे जिनकी शिकायत पर धारा 323, 294, 506 और 34 के तहट प्रकरण दर्जी कर लिया है और मामले की जाच की जा रही है उसमामला का पुरा पुली में मुझे फोन लगा था जिया नाम की लर्टी जल्टी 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 अच्छा वापी उसके फोन रिखाया ने सकत्का पुली मुट आया तो समय के लगखा ऑख लिफा जर्टी जल्टी इससर्कत कितने लोगों के साथ करिए फेलेयों क्यों फेले तीर शर्य की क्या नाम है लड़के का नाम है लड़के का नाम हो पुस्मा है नाम अफ़ास नाम स्वाधी